फ्रेंड्स, मेरा नाम है वैभव और आप लोग देख रहे हैं CAREER MITRA के यूट्यूब चैनल को। दोस्तों, समीक्षा अधिकारी का पेपर हो, पीसीएस का पेपर हो या फिर लोअर पीसीएस का, या फिर आप बीईओ का पेपर देने जा रहे हो, तो इन सबके पॉइंट ऑफ व्यू से ये जो हमारा क्विज सीरीज है बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रीवियस वीडियोस को देखने के लिए आप लोग प्लेलिस्ट में जाइए, वहां पर सारे वीडियोज आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है, सो आइए आज शुरू करते हैं अपना नेक्स्ट वीडियो। सो इसमें आगे बढ़े इससे पहले एक इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए, अगर आप समीक्षा अधिकारी, पीसीएस या फिर बीईओ के लिए तैयारी कर रहे हैं और आप चाहते हैं कुछ ऐसा पढ़ना जिससे कि आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाए और आपको बहुत ज़्यादा ना भी पढ़ना पड़े, ठीक है, मतलब आपको एनसीईआरटी ना पढ़ना पड़े, आपको कोई भी स्टैंडर्ड बुक ना पढ़ना पड़े, लेकिन आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाए और हर एक क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में आए वो आप अटेम्प्ट कर पाएँ। ठीक है, सो उसके लिए आप हमारे इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। एक हज़ार एमसीक्यू आपको पर मंथ प्रोवाइड किए जाएंगे जो कि रहेंगे डिस्क्रिप्टिव यानी कि व्याख्यात्मक। सैंपल फाइल देखना है तो उसके लिए आप Telegram ग्रुप पर जाइए, डिस्क्रिप्शन सेक्शन में उसका लिंक दिया हुआ है, वहां पर जाकर आप हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। वहां पर आपको इससे रिलेटेड जो PDF है, सैंपल PDF, वो आपको देखने को मिल जाएगी। फीस बहुत मिनिमम रखी गई है, जस्ट फाइव हंड्रेड रुपीज़ पर वन थाउजेंड क्वेश्चंस, और ये इतना मिनिमम है कि हर कोई इसको पे कर सकता है। मतलब हर महीने पाँच सौ रुपये का आपको पेमेंट करना है, then you will get the best content for PCS, RO and BEO। ठीक है, तो आइए अब स्टार्ट करते हैं आज के अपने इस वीडियो को। दोस्तों, आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है इसमें बात करी गई है जो विजयनगर एम्पायर था उसकी स्थापना किसने करी थी। तो I don't think कि आपको ना पता हो कि ये आंसर क्या होगा आपका, हरिहर और बुक्का। ठीक है, अब यहां पर एक क्वेश्चन और उठता है कि भैया स्थापना तो करी थी बट कौन से ईयर में, तो थर्टीन थर्टी सिक्स यानी कि तेरह सौ छत्तीस में करी थी। और हरिहर और बुक्का के फादर थे, इनका नाम क्या था, संगम। ठीक है, तो संगम जो इनका नाम था, इन्हीं के नाम पर संगम वंश, ये सबसे पहला एक वंश रहा था आपका विजयनगर एम्पायर में, इसने राज करा था। टोटल चार रहे थे। अब वो कौन कौन से थे, एक तो मैंने आपको बता दिया संगम वंश, इसके अलावा बाकी जो है उसमें सुलभ है, तुलुभ है और अराविडु है। इनको जरा आप कालक्रम में अरेंज करके मुझे बताइएगा कमेंट सेक्शन में, आप लोगों के कमेंट का इंतजार रहेगा। ठीक है, तो इसमें आपको ये जो चार वंश रहे थे विजयनगर एम्पायर के, ये आपको बताने हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव ऑन करते हैं। अगले क्वेश्चन की यहां पर हम बात करें तो अगला क्वेश्चन यहां पर है इतिहासकार बर्नी के बारे में कि बर्नी ने दिल्ली के सुल्तानों के अधीन भारत में जो शासन था इसको वास्तव में इस्लामी नहीं माना। इसका रीजन क्या था? मतलब बर्नी का कहना था कि ये भारत में जो, अ, सुल्तानों का शासन रहा था ये इस्लामी शासन नहीं था, इसका क्या रीजन था? अब इन्होंने ये जो रीजन दिए हैं उसमें स्टेटमेंट आपको दे रखा है। पहला दिया है कि अधिकतर आबादी इस्लाम का अनुसरण नहीं करती थी। ठीक है, ये बर्नी का कहना था। और इसको अगर आप देखेंगे तो भैया पहले ही आपका जो स्टेटमेंट है वो सही है। क्यों? क्योंकि अगर आप देखें तो दिल्ली के सुल्तान के टाइम पर जो भारत पर शासन करा जाता था उसको इसीलिए नहीं माना गया इस्लामी, क्योंकि यहाँ पर जो आबादी थी वो ज़्यादातर क्या थी, हिंदू थी। ठीक है, तो और वो इस्लाम को नहीं मानती थी, इस्लाम का अनुसरण नहीं करती थी, इसलिए बर्नी ने इसको इस्लामी शासन नहीं माना।
चलिए अब अगले क्वेश्चन की बात करें। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि भारत में कागज का उपयोग या फिर प्रयोग ये कब से स्टार्ट हुआ? बारहवीं शताब्दी से, तेरहवीं से, चौदहवीं से या फिर पंद्रहवीं से, या फिर इसमें से कोई नहीं। तो देखिए इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा बारहवीं शताब्दी से स्टार्ट हुआ था। और यहाँ पर एक कलकत्ता में संग्रहालय है, ठीक है, उसमें 1105 का पेपर जो है उसको संरक्षित करा गया है, जिसका अगर हम शीर्षक कहें तो उसका शीर्षक भी याद रखिएगा, पंच रक्षा, ये उसका शीर्षक है, ठीक है। और ये जो है भारत का सबसे प्राचीनतम प्रमाण है कागज के प्रयोग का, ठीक है। तो बारहवीं शताब्दी यहां पर आंसर सही आएगा, जो मैंने अभी आपको बताया पंच रक्षा, ये एक उस कागज का नाम है जिसको कलकत्ता में संग्रहालय में संरक्षित करके रखा गया है, ठीक है। 1105 का है ये। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव ऑन करते हैं। अगला क्वेश्चन यहां पर है किताब उल हिंद, इसकी रचना किसने करी थी? अब ये जो लेखक है इनका आपको नाम बताना है, हसन निजामी है, मिन्हाज उस सिराज हैं, अल बरूनी है, या फिर शम्स सिराज आरिफ अफीफ है, ठीक है। तो देखिए यहां पर हर एक क्वेश्चन का आप लोग भी आ, कोशिश करते रहिएगा उसको अटेम्प्ट करने की। कमेंट सेक्शन में कितने क्वेश्चन आपको पता थे ये जरूर बताइएगा। सो बहरहाल इस वाले क्वेश्चन की हम बात करें तो इसका आंसर क्या आएगा आपका ऑप्शन सी, यानी कि अलबरूनी, ठीक है। अब ये अलबरूनी की बात करें तो भैया अलबरूनी का जो रियल नेम था ये भी कई बार अक्सर पूछा जाता है एग्जाम में, तो अबू रेहान ये इसका रियल नेम था। इसने किताब उल हिंद इसकी रचना करी थी, ये चीज़ आपको यहाँ पर याद रखनी है। और इस बुक में भारत की जो सामाजिक और सांस्कृतिक व्यवस्था थी इसके बारे में इसने पूरा बताया था, पूरा विवरण दिया था। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करें, यहां पर बात हो रही है निम्नलिखित वृक्षों में से कौन पारिस्थितिकी मित्र नहीं है। तो अगर आपने इस क्वेश्चन को पहले नहीं पढ़ा है तो बड़ा इंपॉर्टेंट है, जरूर इसको याद रखिए। यूकेलिप्टस वो पेड़ है जो कि पारिस्थितिकीय मित्र नहीं कहलाता, रीजन बीइंग कि ये जल से बहुत ज्यादा मात्रा में जो है, मतलब मिट्टी से बहुत ज्यादा मात्रा में पानी को एब्जॉर्ब करता है, ठीक है, मतलब जल को ये एब्जॉर्ब करता है बहुत ज़्यादा मात्रा में, जिसकी वजह से क्या होता है धीरे धीरे जल स्तर नीचे चला जाता है और उसके वजह से और जो पेड़ पौधे होते हैं वो ख़त्म होना शुरू हो जाते हैं, ठीक है। तो यूकेलिप्टस को कभी भी पारिस्थितिकीय मित्र नहीं बोला जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव ऑन करते हैं। अगला क्वेश्चन, यहां पर बात हो रही है कि जैव विविधता को परिभाषित किया जाता है, यानी कि बायोडाइवर्सिटी, इसका क्या अर्थ है, ठीक है। अब यहां पर पहला स्टेटमेंट दे रखा है कि किसी पर्यावरण में विभिन्न प्रजातियों की श्रेणी, दूसरा स्टेटमेंट है कि किसी पर्यावरण में रोजाना और मौसमी परिवर्तन, तीसरा स्टेटमेंट है एक प्रजाति की दूसरी प्रजाति से भिन्नता, चौथा है भौतिक घटकों का किसी पर्यावरण पर प्रभाव। तो देखिए सही आंसर क्या आएगा कि किसी पर्यावरण में विभिन्न प्रजातियों की श्रेणी, मतलब बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट प्रजातियां हों, ठीक है, तो ऐसी चीज़ को क्या बोला गया, बायोडाइवर्सिटी। इसका नाम ही है बायोडाइवर्सिटी या फिर जैव विविधता। तो विविधता का मतलब क्या है कि एक तरीके की प्रजाति नहीं होंगी, बहुत अलग-अलग तरीके की प्रजाति होंगी, ठीक है। अगर आप अर्थ की बात करें और ये हमारा जो अर्थ के बीचों बीच में अगर हम कहें तो ये जो एरिया रहता है ट्रॉपिकल रीजन, ठीक है, तो यहाँ पर बारिश बहुत ज़्यादा होती है और बहुत ज़्यादा यहाँ पर बायोडाइवर्सिटी पाई जाती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव ऑन करते हैं। अगला क्वेश्चन जो यहाँ पर दिया हुआ है, इसमें आपसे बात करी गई है कि सर्वाधिक जैव विविधता कहाँ पाई जाती है। जो अभी हमने बात करा कि उष्णकटिबंधीय क्षेत्र यानी कि उष्णकटिबंधीय वर्षा वन यहाँ पर सबसे ज़्यादा पाई जाती है। अब ये 10 डिग्री उत्तर से 10 डिग्री दक्षिण, ठीक है, यानी कि 10 डिग्री नॉर्थ से 10 डिग्री साउथ, ये जो बीच का रीजन रहता है यहाँ पर जैव विविधता यानी कि बायोडाइवर्सिटी सबसे ज़्यादा पाई जाती है, क्योंकि यहाँ पर एकदम अनुकूलन अनुकूल दशा रहती है, एकदम इनके फेवरेबल कंडीशंस यहाँ पर पाई जाती हैं, ठीक है। सो इसीलिए यहाँ पर सबसे ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी होती है, बारिश होती है खूब ज़्यादा और तापमान भी यहाँ पर एकदम बढ़िया रहता है, ठीक है। ये जो एरिया रहता है आपका, जस्ट अ मोमेंट, ये अगर अर्थ है हमारी तो ये जो 10 डिग्री नॉर्थ से 10 डिग्री नॉर्थ से 10 डिग्री साउथ, ठीक है, ये जो एरिया, ये जो बेल्ट जो अभी मैंने आपको बताया था लास्ट क्वेश्चन में भी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलें। अगले क्वेश्चन में यहाँ पर बात करेगी निम्नलिखित क्षेत्रों पर विचार कीजिए। इसमें पूर्वी हिमालय है, पूर्वी भूमध्य सागरीय क्षेत्र है और उत्तर पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया है। आपको बताना है कौन सा है जो बायोडाइवर्सिटी हॉट स्पॉट है। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो सही आंसर इसमें कौन सा आएगा आपका, देखिए पूर्वी हिमालय तो है, ठीक है, ईस्टर्न हिमालयाज जो है ये बायोडाइवर्सिटी का हॉट स्पॉट है, ये वाली बात सही है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो भूमध्य सागरीय बेसिन, ठीक है, भूमध्य सागरीय बेसिन, ये भी एक जो है आपका बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट है। इसके अलावा अगर हम बात करें दक्षिण पश्चिम ऑस्ट्रेलिया, ठीक है, यानी कि south east sorry south west Australia, ये भी आपका कैसा है, एक बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट है। अब जो यहाँ पर ऑप्शंस में दे रखा है, यहाँ पर दे रखा है पूर्वी भूमध्य सागरीय, तो ये यहाँ पर गलत है, ठीक है। दूसरा दे रखा है उत्तर पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया, तो यहाँ पर क्या होना चाहिए था आपका, दक्षिण पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया। तो इस तरीके से यहाँ पर जो हमारा आंसर आएगा वो क्या आएगा, केवल ऑप्शन वन, ठीक है, ऑप्शन वन जो है वो यहाँ पर सही आंसर आएगा, ठीक है। चलिए अब हम चलते हैं अपने आज के अगले क्वेश्चन पे। सो, अगले क्वेश्चन की बात करें, यहाँ पर बात करी गई है कि जस्ट अ मोमेंट, क्वेश्चन हमारा चेंज नहीं हुआ है। सो, यहाँ पर हम बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो यहाँ पर बात करी गई है निम्नलिखित अधिकारियों पर विचार कीजिए। अब इसमें मंत्रिमंडल सचिव हैं, इसके बाद मुख्य निर्वाचन आयुक्त हैं, संघीय मंत्रिमंडल सदस्य हैं और भारत के मुख्य न्यायाधीश हैं। आपको बताना है इनका सही अनुक्रम, ठीक है, किसके आधार पर, जो अग्रता क्रम है उसके आधार पर। तो सबसे पहले जो यहाँ पर आएंगे वो कौन आएंगे आपके, भारत के मुख्य न्यायाधीश। इनके बाद सेकंड नंबर पर जो आएगा वो आएगा संघीय मंत्रिमंडल के सदस्य जो हैं। इसके बाद आएगा आपका सेकंड यानी कि मुख्य निर्वाचन आयुक्त, और उसके बाद आएंगे आपके मंत्रिमंडल सचिव, यानी कि four three two one, that will be the answer, ठीक है, फोर थ्री टू वन। चलिए अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन जो यहाँ पर दिया हुआ है इसमें आपसे बात करी गई है कि लोकसभा के लिए जो चुनाव होता है उसमें अगर कोई व्यक्ति पार्टिसिपेट करना चाहता है, चुनाव लड़ना चाहता है, तो उसको कम से कम कितनी आयु का होना चाहिए, मिनिमम जो एज है वो कितनी होनी चाहिए। आप सबको पता होगा भैया 25 ईयर्स, बट कौन से आर्टिकल में दिया हुआ है, क्या आपको ये आर्टिकल पता है? ठीक है, नहीं पता तो जान लीजिए, आर्टिकल 84 बी, ठीक है, इसमें ये चीज़ यहाँ पर गिवन है कि लोकसभा में निर्वाचित होने के लिए जो मिनिमम एज है वो 25 ईयर्स है। वहीं अगर हम राज्यसभा की बात करें तो उसके लिए कितनी है, 30 ईयर्स, ठीक है। तो 25 और 30 साल तो ये हर किसी को याद रहता है, बट ये आर्टिकल जरूर याद रखिएगा, आर्टिकल 84 बी, ठीक है। चलिए अब हम चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन जो आपकी स्क्रीन पर है इसमें बात करी गई है कि राज्यसभा की निश्चित सदस्य संख्या कितनी है। तो ये आपका 220 है, 230 है, 250 है, कितना है? तो सही आंसर क्या आएगा आपका 250, ठीक है। अभी अगर हम वर्तमान में कहें तो कितनी है, 245। अब इस 245 में से 225 जो है सदस्य वो राज्य विधानसभाओं के सदस्यों द्वारा इनका निर्वाचन किया जाता है और 8 जो हैं वो संघीय क्षेत्रों से आते हैं। इसके अलावा एकल संक्रमणीय मध्य पद्धति का यूज़ किया जाता है इनके निर्वाचन के लिए और 12 सदस्य जो हैं ये राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत किए जाते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं इसके बारे में जो आपको यहाँ पर याद रखनी है। अगर हम टोटल कहें जो 250 हैं, 250 में आपसे पूछ ले कि राज्यों और संघ शासित क्षेत्रों से कितने सदस्य आते हैं या उससे ज़्यादा सदस्य नहीं आ सकते हैं, तो बहुत ज़्यादा इसके अंदर से आएंगे तो 238 ये मैक्सिमम लिमिट है। 12 सदस्यों को जो राष्ट्रपति हैं ये अपनी तरफ से मनोनीत करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। यहाँ पर बात हो रही है भारतीय संविधान के अनुच्छेद 87 यानी कि आर्टिकल 87, इसके अंतर्गत भारत का जो राष्ट्रपति है ये अभिभाषण देता है। अब ये संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक में अभिभाषण देते हैं, या फिर संसद के दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन में, या फिर संसद के दोनों सदनों के संयुक्त सत्र में, या फिर एक साथ सम, समवेत संसद के दोनों सदनों में। तो सही आंसर क्या आएगा आपका? ऑप्शन डी, यानी कि एक साथ समवेत सदन के संसद के दोनों सदनों में। ये जो चीज़ दे रखी है वो कौन से में दे रखी है? आर्टिकल 87, यानी कि आर्टिकल सत्तासी में ये चीज़ दे रखी है कि भारत का जो राष्ट्रपति है ये लोकसभा के लिए प्रत्येक साधारण निर्वाचन के पश्चात, मतलब जो एक बार लोकसभा का इलेक्शन हुआ उसके बाद सारे लोग निर्वाचित होकर आ गए, पहला सत्र होगा उसके आरंभ में, और हर साल के जो प्रथम सत्र होगा उसके आरंभ में ये एक साथ दोनों सदनों के जो अभिभाषण होगा उसको मतलब अभिभाषित करेंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट। सो अगले क्वेश्चन की बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन जो यहाँ पर आपकी स्क्रीन पर है इसमें बात करेगी कि भारत के संदर्भ में हल्बी हो और कोई, ये जो पद है ये किससे संबंधित हैं? ये पश्चिमोत्तर भारत का नृत्य रूप है, ये वाद्य यंत्र है, ये प्राग ऐतिहासिक गुफा चित्रकला है, या फिर ये जनजातीय भाषा है। तो सही आंसर क्या आएगा इसका आंसर? जनजातीय भाषाएं हैं ये। हल्बी भाषा की अगर हम बात करें तो ये मेनली बस्तर छत्तीसगढ़ की है। ठीक है, ये कहाँ की है हल्बी? ये मेनली है कहाँ पर? छत्तीसगढ़ की एक भाषा है। हो की बात करें या फिर मुंडा या कोल्हा, कोल, ये सारी जनजातियों द्वारा बोली जाती है लैंग्वेज। ठीक है, हो। इसके अलावा अगर हम बात करें किसकी, जो आपका तीसरी है कुई, कुई की बात करें तो ये द्रविडियन फैमिली की एक भाषा है। तो ये तीनों इसके बारे में आपको याद रखनी है। अगर हम हल्बी की बात करेंगे तो ये छत्तीसगढ़ में इसका यूज़ करा जाता है, बस्तर वाले एरिया में। हो की बात करें तो कोल हो गई, मुंडा हो गई, ये सारी ट्राइब्स हैं, इस भाषा का यूज़ करती हैं। वहीं कुई की बात करें तो ये आपके द्रविडियन फैमिली की भाषा है। चलिए इसके बाद मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगले क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर दिया हुआ है आपकी स्क्रीन पर कि बांग्लादेश में गंगा नदी को पुकारा जाता है मेघना के नाम से, पद्मा के नाम से, भागीरथी या फिर महागंगा। तो सही आंसर क्या आएगा यहाँ पर? पद्मा। पद्मा के नाम से बांग्लादेश में गंगा रिवर को पुकारा जाता है। ठीक है, अब अगर हम गंगा रिवर की बात करें तो हरिद्वार के बाद से ये जो है मैदानी इलाकों में इसका बहना शुरू होता है। झारखंड की सीमा जब आती है तो वहां पर राजमहल हिल्स, कौन सी? राजमहल हिल्स, राजमहल हिल्स के उत्तर की ओर ये प्रवाहित होती है। इसके बाद वेस्ट बंगाल में फरक्का नाम का जो स्थान है वहां पर ये बांग्लादेश में प्रवेश करती है। ठीक है, मतलब वेस्ट बंगाल में जो फरक्का नाम का जो स्थान है वहां से ये बांग्लादेश में प्रवाहित होती है और बांग्लादेश में जैसे ही ये एंटर करती है तो इसका नाम क्या हो जाता है? पद्मा। पद्मा इसको बोला जाता है। तो सही आंसर क्या आएगा? ऑप्शन बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलें। अगला क्वेश्चन जो आपकी स्क्रीन पर है इसमें बात करी गई है कि तिब्बत में उत्पत्ति पाने वाली ब्रह्मपुत्रा, इरावती और मेकांग नदियाँ अपने ऊपरी घाटों में संकीर्ण और समानांतर पर्वत श्रेणियों से होकर प्रवाहित होती हैं। इन नदियों में ब्रह्मपुत्रा भारत में प्रविष्ट होने के ठीक पहले अपने प्रवाह में एक यू टर्न लेती है। ये जो यू टर्न है ये कैसे बनता है, ठीक है, तो इसमें पहला स्टेटमेंट है कि वलित हिमालय श्रेणियों के उत्थान के कारण, दूसरा है भूवैज्ञानिकीय तरुण हिमालय के अक्षांशीय नमन के कारण, तीसरा है तृतीय कल्पीय वलित पर्वत मालाओं के भूवर्तनिक विक्षोभ के कारण, या फिर इस संदर्भ में उपर्युक्त ऑप्शन ए और बी दोनों कारण तर्क संगत हैं। तो यहाँ पर ये दोनों ही स्टेटमेंट, चाहे हम बात करें कि वलित हिमालय श्रेणियों के उत्थान के कारण, मतलब हिमालय की जो श्रेणियां हैं, जो रेंजेस हैं वो उठ रही हैं उसकी वजह से, दूसरा है भूवैज्ञानिकीय तरुण हिमालय के अक्षसंगीय नमन के कारण, तो ये दोनों ही यहाँ पर सही है। तो हमारा आंसर जो आएगा वो कौन सा आएगा, ऑप्शन डी। चलिए इसके बाद हम मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, यानी कि question number 16। So question number 16 की बात करें, यहाँ पर आपको एक कथन दिया हुआ है और एक दे रखा है कारण। अब आपको बताना है कि कौन सा यहाँ पर सही होगा। पहला कथन जो दे रखा है इसमें बात करी गई प्रायद्वीपीय भारत की सभी प्रमुख नदियां बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं, परंतु नर्मदा तथा ताप्ती ये जो है अरब सागर में गिरती हैं, ठीक है। दूसरा यहाँ पर दे रखा है कि नर्मदा और ताप्ती ये जो नदियां हैं ये भ्रंश घाटी से होकर गुजरती हैं। तो यहाँ पर ये दोनों ही स्टेटमेंट जो हैं वो सही हैं, और जो सेकंड वाला है ये इसका पहले वाले का मतलब कथन का सही एक्सप्लेनेशन है। तो ऑप्शन ए यहाँ पर सही है, क्योंकि नर्मदा और इसकी बात करें ताप्ती रिवर्स की, तो ये जो भ्रंश घाटी है वहाँ से ये होकर निकलती हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव ऑन करते हैं। अगला क्वेश्चन जो आपकी स्क्रीन पर है इसमें यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि अंतरिक्ष में भेजा गया भारत का पहला जो उपग्रह था वो कौन सा था? ये भास्कर था, रोहिणी था, आर्यभट्ट था या फिर एप्पल। तो सही आंसर क्या आएगा यहाँ पर? आर्यभट्ट। अंतरिक्ष में आर्यभट्ट को भेजा गया था, ठीक है। और यहाँ पर जो प्रक्षेपण यंत्र, प्रक्षेपण जो केंद्र था, ठीक है, वो केंद्र आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा जो प्रक्षेपण यान था ये यान भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो प्रक्षेपण केंद्र की अगर हम बात करें तो ये सोवियत संघ का था, कापुस्तिन यार, ठीक है, जस्ट अ सेकेंड। और वहीं अगर हम इसके बात करें यान कौन सा था तो कॉस्मोस थ्री एम ये प्रक्षेपण यान था, ठीक है। कब इसको भेजा गया था, ये ईयर और आपको महीना वगैरह भी याद होना चाहिए, 19 अप्रैल 1975, ठीक है। सो ये सारी इंफॉर्मेशन है आर्यभट्ट के बारे में, याद रखिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलें, क्वेश्चन नंबर 18। यहाँ पर बात करी गई है स्ट्रेट लाइट होता है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको बताना है स्ट्रेट लाइट ये क्या होता है आपका, ये समताप मंडल में सबसे ऊपरी बैंड है, ठीक है, या फिर ये समताप मंडल का सबसे निचला बैंड है, या फिर ये अधिक ऊंचाई पर समताप मंडल में स्थापित वायुपोत है, या फिर ये शनि का प्राकृतिक उपग्रह है। तो सही आंसर यहाँ पर क्या आएगा, ऑप्शन सी, यानी कि अधिक ऊंचाई पर समताप मंडल में स्थापित वायुपोत है ये, ठीक है। इतना ही इसके बारे में याद रखिए, दैट विल बी सफिशिएंट. इसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पर। सो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन यहाँ पर दिया हुआ है कि निम्नलिखित सिद्धांत पर रॉकेट कार्य करता है। अब यहाँ पर ऑप्शंस दे रखे हैं, अवोगाद्रो अवधारणा है, ऊर्जा संरक्षण है, संवेग संरक्षण है, या फिर बर्नौली थ्योरम। तो सही आंसर क्या आएगा यहाँ पर, संवेग संरक्षण। अच्छा, कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि संवेग संरक्षण ये एग्जैक्टली है क्या, क्या मतलब है संवेग संरक्षण का, ये कमेंट सेक्शन में आप लोग बताइएगा। देखते हैं किसको कितना इसके बारे में पता है। इसके बाद आज का हमारा आज आखिरी क्वेश्चन है, इसमें बात करी गई है रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन डीआरडीओ, इसका आदर्श वाक्य क्या है, जागृत अहर्निशम, तेजस्विनी विदितमस्तु, या फिर बलस्य मूल विज्ञानम, या फिर वयम रक्षामम। तो सही आंसर यहाँ पर क्या आएगा, बलस्य मूल विज्ञानम, ये यहाँ पर इसका मोटो है डीआरडीओ का, इसको जरूर याद रखिएगा, ठीक है। सो इसके साथ ही आज का हमारा ये वाला सेशन यहाँ पर एंड हो रहा है। अगर आपको ये सेशन पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए, वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करिए। कोई भी सजेशन हो, कोई भी बात आप कहना चाहते हो, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, ठीक है। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then thank you so much, have a nice day, bye bye.